Welcome to YouTube channel GK GS with Manish sir. आज 29 अप्रैल 2024 है और आज के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों आज का करंट अफेयर का महत्वपूर्ण सेशन। मेरे दोस्तों, आज का पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय कृमि दिवस कब मनाया गया है? तो यह मनाया गया 27 अप्रैल को। देखो दोस्तों, विश्व कार्यस्थल सुरक्षा और स्वास्थ्य दिवस कब मनाया गया है? तो 28 अप्रैल को मनाया गया है। दोस्तों, अब देखो अप्रैल महीने में कौन-कौन से महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए हैं। तो विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस 2 अप्रैल, अंतर्राष्ट्रीय खनन जागरूकता दिवस 4 अप्रैल, हिंदी रंगमंच दिवस 3 अप्रैल, राष्ट्रीय समुद्री दिवस 5 अप्रैल, विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस 6 अप्रैल को मनाया गया है। राष्ट्रीय पुस्तकालय दिवस 6 अप्रैल, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया गया है मेरे लाले ला, मेरे प्यारे लाल एवं लालियों? तो 7 अप्रैल को मनाया गया है। दोस्तों, डब्ल्यू एच ओ की जब स्थापना हुई थी उसी दिन दोस्तों 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। तो डब्ल्यू एच ओ की स्थापना किस वर्ष की गई थी ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। मेरे दोस्तों, विश्व होम्योपैथी दिवस 10 अप्रैल को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय पिन सुरक्षा दिवस ये कब मनाया गया है दोस्तों? तो 10 अप्रैल को मनाया गया है। राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस 11 अप्रैल, विश्व पार्किंसंस दिवस 11 अप्रैल, मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 12 अप्रैल को मनाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय पगड़ी दिवस 13 अप्रैल, विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया गया है दोस्तों? तो 17 अप्रैल को मनाया गया है विश्व हीमोफीलिया दिवस। मेरे प्यारे लाले लाल एवं लालियों, विश्व विरासत दिवस 18 अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व लीवर दिवस 19 अप्रैल, राष्ट्रीय हमशक्ल दिवस 20 अप्रैल, राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस 21 अप्रैल, अंतर्राष्ट्रीय मातृ पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल, विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस 23 अप्रैल, विश्व अंग्रेजी दिवस कब मनाया गया है? तो 23 अप्रैल को मनाया गया है। मेरे दोस्तों मेरे दोस्तों राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस 25 अप्रैल, विश्व मलेरिया दिवस 25 अप्रैल और विश्व बौद्धिक संपदा दिवस कब मनाया गया है? तो 26 अप्रैल को मनाया गया है। मेरे दोस्तों, ये था अप्रैल महीने के महत्वपूर्ण दिवस। दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, डब्ल्यू एफ आई एथलीट आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? W F I wrestling federation of India.
इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और इसकी स्थापना हुई थी 27 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ को इसकी स्थापना हुई थी। और रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के एथलीट आयोग के अध्यक्ष कौन बन गए हैं? तो याद रखना दोस्तों, नरसिंह यादव बन गए हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन बी हो जाएगा कि Narsingh Yadav wrestling federation of India के अध्यक्ष बन गए हैं, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? नई दिल्ली में है। तो मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, अब देखो इस महीने में जो दोस्तों नए अध्यक्ष बने हैं दोस्तों इस ईयर में, वो देखते हैं। भारतीय पैरालंपिक समिति के नए अध्यक्ष बने हैं देवेंद्र झझरिया। टाटा इंटरनेशनल के नए सीएमडी बने हैं राजीव सिंघल दोस्तों। कौन बने? राजीव सिंघल। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के महानिदेशक बने हैं नीलन प्रभात, नलिन प्रभात दोस्तों। भारत पे के मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन है? नलिन नेगी हैं। दिल्ली के जंगलों की सुरक्षा के लिए समिति के प्रमुख बने हैं नजीमी वजीरी। फिक्की महिला संगठन के अध्यक्ष कौन है? तो जयश्री वर्मा है दोस्तों। कौन है? जयश्री वर्मा। कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन के नए सीएमडी कौन बने हैं? Santosh Kumar Jha. Press information bureau के नए प्रमुख कौन हैं? शेफाली सरन। राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नए महानिदेशक कौन हैं? सदानंद बसंत दांते। राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल एनडीआरएफ के प्रमुख हैं पीयूष आनंद। पुलिस अनुराग और विकास ब्यूरो के हैं राजीव कुमार। सीबीएसई के नए प्रमुख कौन हैं? तो राहुल सिंह हैं। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों दोस्तों, ये जो मैं चेयरमैन आपको बता रहा हूं, अध्यक्ष या सीईओ मैं आपको बता रहा हूं, ये सारे 2024 से बदले गए नए हैं दोस्तों। तो ये सारे आप याद कर लेना क्योंकि यह एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के नए अध्यक्ष नवाब सलाम हैं। बीएसएफ की पहली महिला स्नाइपर है सुमन कुमारी। प्रसार भारती के नए अध्यक्ष हैं नवनीत कुमार। संसद सुरक्षा के प्रमुख हैं अनुराग अग्रवाल। भारत के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? हीरालाल समारिया है। टेरी के नए अध्यक्ष कौन है? अनिल कुमार लाहौटी हैं टेरी के नए अध्यक्ष। मेरे लाल एवं लालियों, एशियन क्रिकेट काउंसिल के चेयरमैन कौन है? जय शाह। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की पहली महिला प्रमुख कौन है? नीना सिंह। आईटीबीपी के महानिदेशक कौन है? तो राहुल सरगोत्रा है आईटीबीपी के महानिदेशक। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, मेरे प्यारे दोस्तों, हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, विश्व ऊर्जा कांग्रेस 2024 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? तो इसका आयोजन किया जा रहा है नीदरलैंड में। कहां पर किया जा रहा है दोस्तों? तो विश्व ऊर्जा कांग्रेस 2024 का आयोजन तो नीदरलैंड में किया जा रहा है। और नीदरलैंड की राजधानी क्या है? एम्स्टर्डम। यहाँ के पीएम कौन है? मार्क रूट है। और यहाँ की करेंसी क्या है मेरे लाल एवं लालियों? तो यूरो है यहाँ की करेंसी। मेरे दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, भारत की पहली उद्देशीय ग्रीन हाइड्रोजन पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत किस राज्य में हुई है? तो हिमाचल प्रदेश में हुई है दोस्तों। और हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला। शिमला में है केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? शिव प्रताप शुक्ला है। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? सुखविंदर सिंह सेखो। और यहाँ पर राज्यसभा तीन है और लोकसभा चार है। पिन वैली राष्ट्रीय उद्यान, ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान, रोहिला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो हिमाचल प्रदेश में है। चमेरा जल विद्युत परियोजना रावी नदी पर है। चंद्रताल झील और सूरजताल झील दोस्तों हिमाचल प्रदेश में है। साबरा कुड्डू जल विद्युत परियोजना पब्बर नदी पर है। और कोल डैम परियोजना दोस्तों कौन से रिवर पर है? सतलज रिवर पर है हिमाचल प्रदेश में। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, आईसीसी ने आगामी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है किसे? तो युवराज सिंह को नियुक्त किया है दोस्तों। किसे नियुक्त किया है? युवराज सिंह को। तो मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, अब देखो दोस्तों, क्रिकेट के महत्वपूर्ण स्टेडियम जो है उसके बारे में हम जानते हैं। मेरे दोस्तों, चिदम्बरम स्टेडियम कहाँ है? चेन्नई में है। ईडन गार्डन स्टेडियम कोलकाता में है। चिन्ना स्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में है। अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में है। राजीव गांधी स्टेडियम हैदराबाद में है। बाराबाती स्टेडियम कटक में है। वानखेड़े स्टेडियम कहाँ है मेरे लाल एवं लालियों? तो मुंबई में है। चेपक स्टेडियम चेन्नई में है। किन्नन स्टेडियम कहाँ है? जमशेदपुर में। मेलबर्न स्टेडियम ऑस्ट्रेलिया में है मेरे लाल एवं लालियों। पर्थ ब्रिस्बेन स्टेडियम भी ऑस्ट्रेलिया में है। और ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का राष्ट्रीय खेल क्या है दोस्तों? क्रिकेट है। देखो, आईपीएल की शुरुआत 2008 में हुई थी और इसके विजेता कौन थे? राजस्थान रॉयल्स और उप विजेता थे चेन्नई सुपर किंग दोस्तों। विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है नरेंद्र मोदी स्टेडियम और यह कहाँ है? तो गुजरात के अहमदाबाद में है। मेरे लाल एवं लालियों, आप बता दो अहमदाबाद के बारे में कि अहमदाबाद कौन से नदी के किनारे है। देखो दोस्तों, board of control for cricket in India अर्थात बीसीसीआई, ये भारत में करती है क्रिकेट को कंट्रोल और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। इसकी स्थापना हुई थी 1 दिसंबर 1928 को और इसके प्रेसिडेंट है रोजर बिन्नी। दोस्तों, वर्ल्ड में जो क्रिकेट को कंट्रोल करती है वो है आईसीसी। तो आईसीसी का हेडक्वार्टर दुबई में है। आईसीसी की स्थापना कब हुई और इसके चेयरमैन कौन है, ये आप बता दो मेरे लाल एवं लालियों कमेंट बॉक्स में। देखो, Ranji trophy, Irani trophy, Vijay Hazare trophy, Moin ud Doula gold cup, Cooch Behar cup, Duleep trophy, Rohinton Baria trophy, GD Birla trophy और देवधर ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो क्रिकेट से है।
मेरे दोस्तों, हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? दोस्तों, इसका आयोजन किया जाएगा इटली में। कहाँ होगा इसका आयोजन? इटली में होगा और इटली की राजधानी है रोम। इटली के प्रेसिडेंट कौन है? सर्जियो मोटरेला। और इटली की करेंसी क्या है मेरे लाल एवं लाली हो? तो यूरो है इटली की करेंसी। मेरे दोस्तों, अगला प्रश्न हमारा है, देखो, माचो स्पोर्टो के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो माचो स्पोर्टो के नए ब्रांड एम्बेसडर जो बन गए हैं, ये बने हैं सिद्धार्थ मल्होत्रा। कौन बने हैं मेरे लाल एवं लालियों? तो सिद्धार्थ मल्होत्रा बने हैं। अब देखो, और भी महत्वपूर्ण ब्रांड एम्बेसडर हैं, जैसे कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के ब्रांड एम्बेसडर हैं पिंकी कुमारी। बिसलेरी की पहली वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर है दीपिका पादुकोण। रिलायंस जियो मार्ट के हैं महेंद्र सिंह धोनी। एसबीआई के ब्रांड एम्बेसडर है महेंद्र सिंह धोनी। मिंत्रा के ब्रांड एम्बेसडर रणबीर कपूर हैं। प्यूमा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर हैं हरमनप्रीत कौर। पेप्सिको इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर रणवीर सिंह हैं। और टीबी उन्मूलन कार्यक्रम निक्षय मित्र के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो दीपा मलिक है दोस्तों। दोस्तों, निक्षय मित्र के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? दीपा मलिक। प्यूमा इंडिया के कौन है? हरमनप्रीत कौर दोस्तों। रणबीर कपूर मिंत्रा के ब्रांड एम्बेसडर है। और महेंद्र सिंह धोनी एसबीआई के ब्रांड एम्बेसडर और रिलायंस जियो मार्ट के ब्रांड एम्बेसडर है। <clears throat> मेरे लाल एवं लालियो, हमारा अगला प्रश्न है, गुरु डोंगमार झील किस राज्य में स्थित है? गुरु डोंगमार झील किस राज्य में स्थित है? तो याद रखना मेरे दोस्तों, सिक्किम में स्थित है गुरु डोंगमार झील। अब दोस्तों सिक्किम में है तो देखो दोस्तों, मैं आपको सभी पूर्वोत्तर राज्यों के बारे में स्टैटिक टॉपिक बता दिया हूं दोस्तों। हमारा जो अगला दोस्तों स्टैटिक टॉपिक राज्य में शुरू होगा वो पूर्वी भारत का राज्य शुरू होगा दोस्तों, जो मैं आपको कल से करवाऊंगा। तो दोस्तों अब सिक्किम की राजधानी क्या है? गैंगटॉक है। सिक्किम के गवर्नर हैं लक्ष्मण आचार्य। सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं प्रेम सिंह तमांग। सिक्किम की स्थापना हुई थी 16 मई 1975 को और यह भारत का बाईसवां राज्य है। जैविक खेती करने वाला भारत का पहला राज्य सिक्किम है। सिक्किम के जनजाति हैं लेप्चा और भूटिया। पर्यटकों का स्वर्ग के नाम से सिक्किम को जानते हैं। नाथुला दर्रा और जलेपला दर्रा सिक्किम में है। दोस्तों देखो, सिक्किम पहले देश था और यहाँ पर चोंगयाल वंश का शासन हुआ करता था, लेकिन इसे पैंतीसवां संविधान संशोधन 1974 के द्वारा भारत का राज्य बना दिया गया और छत्तीसवां संविधान संशोधन 1975 के द्वारा भारत का पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया। सिक्किम में मेमन वन्य जीव अभ्यारण्य है, पंगलाखा वन्य जीव अभ्यारण्य है और कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है मेरे लाल एवं लाली हो? तो सिक्किम में है। मेरे दोस्तों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, विश्व पशु चिकित्सा दिवस कब मनाया गया है?
तो यह मनाया गया 27 अप्रैल को दोस्तों। अब दोस्तों हम इंपॉर्टेंट डे डाल डे जानेंगे कुछ महत्वपूर्ण वाले दोस्तों। जैसे कि दोस्तों हमारा प्रश्न है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को। राष्ट्रीय वानिकी दिवस 21 मार्च, विश्व जल दिवस 22 मार्च, विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल, पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल। दोस्तों तंबाकू मुक्ति दिवस कब मनाया गया? 31 मई को। विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून, विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई और राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस 2 दिसंबर को मनाया गया है। मेरे दोस्तों तो ये था हमारा आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। दोस्तों जरा सा हम रिवीजन करते हैं दोस्तों पिछले करंट अफेयर को। दोस्तों तो विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाया गया 26 अप्रैल को। किस राज्य ने 23 अप्रैल को खोंगजोम दिवस मनाया है? तो मणिपुर ने। तितली की नई प्रजाति नेटिप्स फिलारा किस कहाँ खोजी गई है? अरुणाचल प्रदेश में। महासागर दशक सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ हुआ है दोस्तों? तो स्पेन में हुआ है। विश्व पृथ्वी दिवस पर जलवायु रणनीति 2030 किसने लॉन्च किया है? नाबार्ड ने। तीरंदाजी विश्व कप 2024 का आयोजन कहाँ होगा मेरे लाल एवं लालियो? तो चीन में होगा। मेरे दोस्तों डाटा डेटा ट्रैफिक के मामले में विश्व का सबसे बड़ा मोबाइल ऑपरेटर बना है रिलायंस जियो। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी दोस्तों, आईसीसी टी ट्वेंटी के ब्रांड एम्बेसडर कौन बन गए हैं? मैंने भी तुरंत बताया, युवराज सिंह बने हैं। और ये आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के ब्रांड एम्बेसडर जो नियुक्त किए गए हैं, ये उसैन बोल्ट को नियुक्त किया गया है। हाल ही में किस देश की टेनिस खिलाड़ी गौरवियाना मुगुरुजा ब्लैंको ने संन्यास लेने की घोषणा की है? तो स्पेन की। हाल ही में सुब्रमण्यम धारेश्वर का निधन हो गया है, इनका संदर्भ किस नृत्य से है? तो यक्षगान से है दोस्तों। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, मैंने आपसे पिछले क्लास में तीन प्रश्न किया था। हमारा पहला प्रश्न था, चौंतीसवें सेंग खिहलंग महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो मेघालय में मनाया गया है। वैश्विक सैन्य खर्च 2023 के अनुसार भारत का स्थान क्या है? चौथा है। ज्वालामुखी माउंट एरेबस कहाँ स्थित है? तो अंटार्कटिका में स्थित है दोस्तों। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, आज का हमारा तीन प्रश्न है जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। महासागर दशक सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ होगा? विश्व पृथ्वी दिवस पर जलवायु रणनीति 2030 किसने लॉन्च किया है? और तीरंदाजी विश्व कप 2024 का आयोजन कहाँ होगा? इस तीनों प्रश्न का जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। मेरे दोस्तों ये था आज का हमारा करंट अफेयर महत्वपूर्ण वाला। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच मेरे लाल एवं लालियों।